मध्य प्रदेश का दहियार नाम का भुपाली आम दुनिया भर में प्रसिद है भुपाल फ्रूट रिसर्ट सेंटर में इन दिनों दहियार आम देखने को मिल सकता है विग्यानिकों का यह मानना है कि दहियार आम को जो एक बार चक लेता है वो इसका स्वात नहीं मुल पता इसलिए विदेशों में दहियार आम की मांग बढ़ गई है दहियार आम का सुआत बहुत अलग होता है और ये मद्यम आकार का आम माना जाता है जिसका वज़न महस 80-100 ग्राम तक होता है ये दिखने में देशी आम जैसा होता है और इसकी पहचान हरे रंकी छड़ से होती है ये आम दूसरे आमों की तुलना में देर से पकता है और आम तोर पर ये जून के पहले सब्ता से पकना शुरू हो जाता है पकने पर ये हलके पीले रंका हो जाता है चतरपुर के बाजारों में आम की आवक से रौनक बढ़ गई है और लोग यहां आम करीदने के लिए पहुंच रहे हैं गर्मी के मौसम में आम की डिमान एक बार फिर से बढ़ती हुई नजर आ रही है तपता सूरज, तीज धूप, गर्म हवाएं, लूका चलना और भीशन गर्मी इन सबसे बचाव के उपाय तो कई है लेकिन जैसे ही गर्मी का मौसम आता है लोगों के दिमाग में एक चीज जरूर आती है और वो है आम गर्मी जैसे जैसे अपने रंग में लौट रही है, मार्केट में आम की डिमांड भी बढ़ रही है, खास कर दश्वेरी आम की चतरपुर में भी लोग आम को देख उसकी तरफ खिचे चली जा रही हैं तभी यहां व्यापारी भी कह रही है कि आम भी बढ़िया आ रहा है और गर्मी में इसकी आवक भी बढ़ गई है आभी तक तो सामान रही है लेकिन अच्छी खरीद़ारी चल रही है आम की आवक बढ़ गई है मांग भी बढ़ी है और अच्छा आमारा है आम से कई चीजे बनाई जाती है फिर वो पीने वाली हूँ या खाने वाली हर कोई आम को किसी न किसी रूप में पसंद करता है लेकिन महंगाई के इस दौर में लोगों को डड़ था कहीं आम इस सीजन महंगा न पड़ जाए तो व्यापारियों का साफ कहना है कि इस बार आम की कीमत ज्यादा नहीं है व्यापारियों का कहना है कि मार्केट में दश्वेरी आम की काफी डिमांड है लोग इसे देख अपने आपको रोक नहीं पा रहे आम की रेट वाज जब इस समय अभी सही चल रहे है क्योंकि भी सुरूमात है सुरूमात के साफ से 40 रुपे 30 रुपे 50 रुपे जो जैसे माल आ रहे हैं तो शुरूमात में माल की आबा खो दीती तो जज़ादा रेट रहता था ता इस बार वो रेट नहीं है इस बार सामान ने रेट है और बुंदेर कंड में दसेरी की ज़्यादा डिमान चली तो दसेरी बड़ी आ रही है अच्छे एक माल आ रहे है और बिग भी रहा है आम चीज ही ऐसी है हर कोई साल भर इसे खाने के लिए गर्मी के मौसम का इंतिसार करता है क्योंकि आम का असली मसा गर्मी में ही आता है